Hello students, good morning. आज हम इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता के नगर एवं नगर योजना प्रणाली के बारे में संक्षिप्त रूप से पढ़ेंगे और सिंधु घाटी सभ्यता के जो भी नगर हैं, नगरीय जो योजना प्रणाली है, उनको विस्तृत तौर से भी हम आगे पढ़ेंगे। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के नगर। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता के नगर पढ़ाने से पहले बताऊंगी कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने जो महत्वपूर्ण, जो इम्पोर्टेंट नोट्स हैं एग्जाम के तौर से, उनको पहले वाले वीडियोज़ में देखा है। वहाँ पे आप और भी डिटेल से सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता, तो सबसे पहले तो मैं बताऊं कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है यह आद्यैतिहासिक काल का पार्ट है और सिंधु घाटी सभ्यता है इसका काल अनुमान के तौर पर हम बता सकते हैं, वैसे फिक्स नहीं बता सकते। कोई इसका जो समय है वो तीन हज़ार ईसा पूर्व से अठारह सौ ईसा पूर्व बताता है। कोई ऐसा, ऐसे विद्वान हैं, कई विद्वान ऐसे हैं जो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व बताते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है वह अनुमानतः ही बताया जा सका, अभी तक कोई फिक्स इसका समय निर्धारित नहीं कर पाया है। तो मान लीजिए कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता इसका काल पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व हो। और अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता है इसके प्रमुख नगर, नगरों के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो इस सभ्यता के एक हज़ार से भी अधिक स्थान प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन परिपक्व अवस्था में केवल छह ही नगर मिले हैं जो इस प्रकार हैं। कौन कौन से वो छह नगर? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, लोथल, कालीबंगा और बनवाली। तो इनके बारे में भी हम अलग अलग पढ़ेंगे। जो हड़प्पा का पर्टिकुलर वीडियो आपको मिलेगा, मोहनजोदड़ो का, चन्हूदड़ो का, लोथल, कालीबंगा, बनवाली, इन सब के बारे में हमने अलग अलग से भी वीडियो बनाए, वहाँ पे आप ये इनके बारे में डिटेल से पढ़िएगा, देखिएगा। तो देखिए हड़प्पा, सिंधु घाटी सभ्यता का उत्खनन का कार्य हड़प्पा नामक स्थान से ही किया गया था, इसलिए इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ा। ठीक है ना। तो सिंधु घाटी सभ्यता, इसका दूसरा नाम क्या है? हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्य हड़प्पा सिंधु सभ्यता की प्रथम राजधानी स्वीकार की गई है। तो हड़प्पा नामक जो नगर है उसको सिंधु घाटी सभ्यता की प्रथम राजधानी भी माना गया है। हड़प्पा का प्रथम पुरातात्विक उत्खनन 1921 ईस्वी में किया गया किया गया था। प्रथम उत्खनन का कार्य पुरातात्विक विभाग के निर्देशक जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया। 1923 में इसका नियमित उत्खनन प्रारंभ हुआ। इसके अलावा माधव स्वरूप वत्स ने 1923 में तथा व्हीलर ने 1946 में खुदाई का कार्य किया था। हड़प्पा है वह रावी नदी के तट पर मौन्टगुमरी जिले में पंजाब में स्थित है, जो अब कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। तो कई बार पूछ लेते हैं हड़प्पा है वह किस नदी के तट पर है? रावी नदी के तट पर, ठीक है ना। हड़प्पा के टीले या ध्वंसावशेषों के बारे में सर्वप्रथम जानकारी 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने दी, ठीक है ना। तो हड़प्पा के जो टीले या फिर वहाँ के ध्वंसावशेष है उनके बारे में सबसे पहले जानकारी किसने दी? चार्ल्स मैसन ने। कब दी? 1826 ईस्वी में। फिर देखिएगा मोहनजोदड़ो। तो मोहनजोदड़ो का सिंधी भाषा में अर्थ मृतकों का टीला है। इसकी खोज 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने की थी। यह नगर सिंधु प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। तो मोहनजोदड़ो वह कौन सी नदी के तट पर स्थित है? सिंधु नदी के तट पर। 1922 से 1930 तक सर जॉन मार्शल के निर्देशन में उत्खनन का कार्य किया गया। हड़प्पा के सम्मान मोहनजोदड़ो में भी नगर के पश्चिमी भाग में एक दुर्ग का निर्माण किया गया है। मोहनजोदड़ो के अवशेष हड़प्पा की बजाय ज्यादा सुरक्षित हैं। मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्रसिद्ध प्राचीन स्थल है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे प्रसिद्ध प्राचीन स्थल कौन सा है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता का नियोजित व विकसित शहर था। मोहनजोदड़ो की प्रमुख विशेषता उसकी सड़कें थी। पिगट महोदय ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को सिंधु सभ्यता की जुड़वा राजधानी बताया है। कई बार पूछ लेते हैं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को सिंधु सभ्यता की जुड़वा राजधानी किसने बताया? वो है पिगट महोदय। अगला है चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो है ये सिंध प्रांत में, पाकिस्तान में। 1931 ईस्वी में एम जी मजूमदार ने उत्खनन का कार्य यहाँ पर करवाया था। फिर आता है अगला लोथल। तो लोथल है वह जहाजों की गोदी, लोथल से जहाजों की गोदी मिली है, जिससे सूचित होता है कि इस नगर का व्यापारिक महत्व था और यहाँ से समुद्री व्यापार जहाजों द्वारा किया जाता था। कालीबंगा सिंध घाटी सभ्यता अर्थात सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल कालीबंगा है। ये कालीबंगा राजस्थान के गंगानगर जिले में स्थित है।
कालीबंगा की खोज सबसे पहले ए घोष ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की थी। यह स्थल घग्गर नदी के किनारे पर स्थित है। यहाँ से दो टीले प्राप्त हुए हैं। ये टीले सुरक्षा दीवारों से घिरे हुए हैं। पश्चिम की ओर का टीला छोटा तथा पूर्व की ओर का टीला बड़ा है। पश्चिम के टीले को प्रथम कालीबंगन का नाम दिया गया है। बनवाली। बनवाली एक सैंधव सभ्यताकालीन स्थल है जो हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। इस स्थल का उत्खनन 1974 में आर एस विष्ट द्वारा करवाया गया। इस सभ्यता से हड़प्पा संस्कृति के तीन स्तर प्राप्त हुए हैं, प्राक हड़प्पा, विकसित हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा। यहाँ से जल निकासी प्रणाली, जो सिंधु सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी, का अभाव था। ठीक है ना। यहाँ से हड़प्पाकालीन मिट्टी के उत्कृष्ट बर्तन, सेलखड़ी की अनेक मुहरें आदि अवशेष प्राप्त हुए हैं। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं उनके बारे में हमने संक्षिप्त रूप से यहाँ पे पढ़ा है। अभी जो नगर निर्माण योजना उसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे यहाँ पर। तो सिंधु सभ्यता में संपादित उत्खननों पर एक यदि अपन विहंगम दृष्टि डाल डालते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ के निवासी महान निर्माण करता थे। उन्होंने नगर नियोजन करके नगरों में सार्वजनिक तथा निजी भवन, रक्षा प्राचीर, सार्वजनिक जलाशय, सुनियोजित मार्ग व्यवस्था तथा सुंदर नालियों का प्रावधान किया। सिंधु घाटी सभ्यता अपनी विशिष्ट एवं उन्नत नगर योजना के लिए विश्व प्रसिद्ध है, क्योंकि इतनी उच्च कोटि का वस्ती विन्यास समकालीन मेसोपोटामिया आदि जैसे अन्य किसी सभ्यता में नहीं मिलता। सिंधु अथवा हड़प्पा सभ्यता के नगर का अभिविन्यास शतरंज पट की तरह होता था, अर्थात ग्रिड प्लानिंग थी इन लोगों की, जिसमें मोहनजोदड़ो की उत्तर दक्षिणी हवाओं का लाभ उठाते हुए सड़कें करीब करीब उत्तर से दक्षिण तथा पूर्ण तथा पूर्व से पश्चिम की ओर जाती थी। इस प्रकार चार सड़कों से घिरे आयतों में आवासीय भवन तथा अन्य प्रकार के निर्माण किए गए हैं। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो इस सभ्यता के महत्वपूर्ण नगर थे तथा इन दोनों नगरों के अपने दुर्ग थे। इन नगरों में शासक वर्ग का परिवार रहता था। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने संक्षिप्त रूप से नगरों के बारे में, नगर निर्माण योजना के बारे में जाना है। आपको विस्तृत तौर से अलग वीडियो में इन सब के बारे में मिलेगा। तो हमारे यूट्यूब चैनल पे जो प्लेलिस्ट है उसमें देखिएगा, आपको अलग-अलग वीडियो मिलेंगे और सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, प्राचीन भारतीय इतिहास के काल विभाजन के बारे में, और भी इतिहास के बारे में आपको नई नई जानकारी आपको मिलेगी। और यहाँ पर हमने सब कुछ इस हिसाब से तैयार किया है कि आपको हर किसी कोई भी एग्ज़ाम हो, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड टीचर की एग्ज़ाम हो, सेकंड ग्रेड की एग्ज़ाम हो, या फिर IAS, NET वगैरह, इन सब में आप जो सिलेबस है उसको हमने कवर करने की कोशिश करी है। तो आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिल सके इस इसलिए हमने यहाँ पर ये सब कुछ वीडियो में हमने यहाँ पर इतिहास के बारे में बताने की कोशिश करी है। तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें और WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियो प्राप्त हों। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।